Hlo friends, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे वाइट वाले चने, बिल्कुल होटल स्टाइल में, बिल्कुल जैसे हमारे ढाबा पे भी मिलते हैं, ये बहुत फेमस होते हैं छोले। और ये हम बनाएंगे जो भटूरों के साथ भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए। तो फ्रेंड्स मैंने एक बाउल लिया है ये वाइट वाले चने। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको रात को भिगो के रखा था। आप जितना आपकी रिकॉर्डिंग है आप उतना ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स बस मैंने एक बाउल लिया है ये। तो फ्रेंड्स तब तक हम कर लेते हैं एक टी बैग तैयार। तो इसकी हमें ज़रूरत होगी ताकि जो हम ये टी बैग बनाएंगे, और ये घर पे ही मिल जाते हैं आपको, ये हमारा सामान आता है घर में, ये उसी का कैरी बैग है, मैंने उसी के। तो बस हम इसको ऐसे मोल्ड कर लेंगे अच्छे से, आराम आराम से इसको ऐसे कर सकते हैं आप। घर पे सब कुछ हो जाता है, आपके घर में सामान आता है, आप उसी से इसको सब तैयार कर सकते हैं। तो बस मेरा ये टी बैग तैयार हो गया है। तो मैं इसको अच्छे से एक धागे से बांध दूँगी। ऊपर से हमने इसको थोड़ा ढीला ही रखना है, टाइट नहीं रखना, क्योंकि जब ये kukar Mein bail होंगे चने तो हमारे तो इसका जो पानी है वो अच्छे से निकल नहीं पाएगा। तो इसको थोड़ा जैसे ढीला ही रखना है हमने। तो चलिए तब तक हम चने बॉयल करने के लिए रख देते हैं। देखिए मैंने चने डाल दिए और एक बॉल डाल दिया पानी का। और हम ये टी बैग जो हमने बनाया है आप इसको बिल्कुल सेंटर में छोड़ देंगे, ताकि जब kukar Mein City लगे इसका जो पानी है हमारे टी बैग का वो अच्छे से इसके अंदर पूरे कलर आ जाएंगे हमारे white chane में। तो तब तक हम अपना सामान तैयार कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने दो tamatar लिए हैं और हल्दी डाली है आधी चम्मच, और इसमें मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है और ये धनिया, और ये मैंने लिए है दो Bade size के pyaj और मिर्ची ली है मैंने स्वाद अनुसार, और ये मैंने लंबा लंबा स्लाइसेस में adrak लिया है, और ये मेरे गरम मसाले, namak और ये मेरा हींग पानी, ये मैंने हींग का पानी है, मैंने इसको घोल के रखा है। जब हमारे हम ठेले पे जाते हैं chole bhature खाने तो वो हींग वाला पानी छिड़कते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने kukar का ढक्कन खोल दिया, अभी इसमें अभी भी इसमें से बहुत निकल रहा है। देखिए फ्रेंड्स, और ये टी बैग के अंदर जितनी भी चाय पत्ती है अच्छे से फूल गई है। तो देखिए फ्रेंड्स कितना इसको ऐसे ही ढिलाई आप जब भी, भी बनाएंगे इसको सिर्फ ऐसे ही रखना आपने। तो देखिए फ्रेंड्स इसमें कलर आ गया है। और जब हम ये चने बनाएंगे तो फ्रेंड्स आपने इसका ये पानी निकाल देना है, क्योंकि पानी अब ये कड़वा हो गया है, तो इसको हम अच्छे से निकाल देंगे। तो फ्रेंड्स अभी हमने कढ़ाई में ऑयल डाल दिया है, एक बड़ी चम्मच आपने डालनी है कढ़ाई में। तेज पत्ता और adrak डाला है मैंने, और तब तक इसको हम अच्छे से भून लेंगे।
तो हल्का ब्राउन होने तो देखिए फ्रेंड्स, ये हल्का ब्राउन हो गया है। तो ये मैंने जो प्योरी रखी थी टमाटर की तो उसी के अंदर मैंने थोड़ा जैसा पानी करके उसको अच्छे से मिक्सचर बना लिया है, घोल जैसा। इससे मसाले जो हमारे अच्छे से मेल्ट होते हैं और अच्छे से कलर आता है। तो बस अब हम इसको इसमें डाल देंगे। तो थोड़ा जैसा इसमें हम पानी डाल देंगे। तो तब तक हम इसको पकने के लिए छोड़ देते हैं ताकि हमारा इसका जो अंदर का ऑयल है वो अच्छे से छूट जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसी में गरम मसाले डाल दिए हैं। तेज़ पत्ता इसी में रहने के लिए इसीलिए रखा है मैंने, क्योंकि जो तेज़ पत्ते का फ्लेवर होता है वो बहुत अच्छे से आता है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसका जो पानी है वो निकाल देंगे। तो बस मैंने ये पानी निकाल दिया क्योंकि पानी अब कड़वा हो चुका था तो सिर्फ हम कलर देने के लिए ही चाय पत्ती डालते हैं इसमें। और हमारा कलर बिल्कुल परफेक्ट आया है, बिल्कुल होटल स्टाइल में, जैसे हम छोले भटूरे के साथ यूज़ करते हैं, छोले वैसे ही हैं। और इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा, देखना फ्रेंड्स। तो तब तक हम इसको अच्छे से हमारे जो मसाले डाले हैं मैंने अच्छे से पकने के लिए तैयार हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे छोले बनके बहुत अच्छे से तैयार हुए हैं, बहुत ही अच्छे बने हैं। तो आप इसको ऐसे सर्व कर सकते हैं। आप चाहे तो रोटी के साथ खा सकते हैं, चाहे तो आप इसके साथ बटर नान की रोटी ले सकते हैं, तो चाहे आप ये ले सकते हैं तंदूरी रोटी।
नहीं तन्नू ले तन्नू लेने गया था ये। आई।
तो मैंने तंदूरी रोटी ली।
आई तंदो चलो कर भी कर।
तो ठीक है फ्रेंड्स, बाय।